जी नमस्ते, कैसे आप सब? चलो आज फिर से cake बनाऊंगा और ये वाला भी cake बनाऊंगा ना, बहुत सिंपल सा बनाने वाला और वो भी Just Engaged के लिए बनेगा। आप लोग से एक बात पूछ रहा हूँ, ठीक है, बताना, जैसे अभी आप लोग में से जो वीडियोस देखते हो बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो घर के लिए भी cake बनाते होंगे और प्लस ऑर्डर भी लेते होंगे, है ना। तो कभी-कभी आप लोग के साथ भी ऐसा होता होगा ना, फिर ऐसा cake कस्टमर देता होगा जो cake में कुछ रहता नहीं है, मतलब जिस थीम पे वो कस्टमर cake लेता है उस थीम का कुछ उसमें रहता नहीं है, ठीक है, लेकिन फिर भी बोलता है बना करके दो, जो कि मैं भी वही कर रहा हूँ, ठीक है। ये वाला भी cake ज़्यादा कुछ भी नहीं है इसमें, सिर्फ क्रीम से आइसिंग करना है, फ्लावर ऐड करना है, ऊपर मतलब एंगेजमेंट का टॉपर लगाना है, ठीक। तो मतलब मैं बताया भी था, अगर आप इससे बेहतर cake ले सकते हो, अगर अच्छा आपको चाहिए तो बोलो, मैं बता देता हूँ फ़ोटो, फिर नेट से आप निकाल के देख लो। ये वाला भी cake का नेट से ही उन्होंने देखा था, लेकिन बोला नहीं मेरे को यही चाहिए। मैं बोला ठीक है भाई, आपकी खुशी में मेरा खुशी में क्या ही कर सकता हूँ, ठीक है। तो इसमें करना कुछ नहीं था, देख सकते हो, जो कि थोड़ा हाइट में मतलब ये वाला cake है और उसके बाद इसमें लाइट येलो कलर से आइसिंग था किया हुआ, वो भी मैं कर दिया और उसके साइड से फिर से मतलब ब्लू कलर का डबल इस तरह से मतलब लेयर लगा हुआ था, ठीक है, इसमें क्रीम का, तो वो भी इसमें लगा दिया हूँ। लेकिन हाँ, जो साइड का लेयर लगाते हो डबल से, वो वाला क्रीम को थोड़ा स्मूथ कर लेना आप लोग। और स्मूथ करने के लिए क्या करना पड़ेगा, जो लिक्विड वाला क्रीम आप लोग के पास रहता होगा वो थोड़ा ऐड कर देना, या फिर मतलब थोड़ा न्यूट्रल जेल भी ऐड कर सकते हो और मस्त फिनिशिंग आएगा। तो इसका मैं फिनिशिंग दे चुका हूँ, देख सकते हो। लेकिन हाँ, फिनिशिंग हम लोग का इतना कैसे आता है, क्रीम को थोड़ा लूज रखते हैं, ज़्यादा मतलब हार्ड या टाइट नहीं रहता, और प्लस क्रीम जैसे फटना नहीं चाहिए, है ना। अगर आप लोग भी इस तरह से बनाते हो ना कि क्रीम फट रहा है उसके बाद फिनिशिंग देने की कितना भी कोशिश करो नहीं होगा। क्रीम आपका पहले क्रीम में फिनिशिंग रहना चाहिए, उसके बाद आपका cake में फिनिशिंग आएगा। और जैसे बहुत जन बोलते हैं ना आपके पास एसी इसलिए ऐसा होता है, ज़रूरी नहीं है। हम भी बिना एसी का बहुत बार काम किए हैं और करना पड़ता है। कभी-कभी जैसे एसी ख़राब हो गया या फिर एक एक दिन लाइट नहीं रहता है, तो उस टाइम तो बिना एसी का ही काम करना पड़ता है ना। लेकिन हाँ, उस जगह क्या करते हैं, जैसे डीप फ्रिज या फ्रिज है, तो मतलब थोड़ा क्रीम हम फ्रिज में रखते हैं, थोड़ा जो काम करते हैं, ठीक है। जो बाहर वाला क्रीम मेरा देखते हैं कि ख़राब होने लगता है, तो फिर जो हम फ्रिज में रखे रहते हैं क्रीम उसको हम बाहर करके उसके बाद काम कर देंगे, क्योंकि कूलिंग रहेगा ना क्रीम, उसके बाद आपको कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। उसमें एसी वगैरह की ज़रूरत फिर नहीं पड़ेगा आपको उतना, मतलब क्रीम लेकिन कूल रहना चाहिए। क्रीम आपका गर्म होगा ऑटोमेटिक फटने लगेगा या फिर मेल्ट होने लगेगा। तो उसको जब देखो कि मेल्ट हो रहा है, फिर इसका फिनिशिंग ख़राब हो रहा है, आप उसको फ्रिज में रख दो और जो फ्रिज वाला क्रीम है उसको बाहर निकाल के फिर काम करना, ठीक है। फिर देखना आप लोग का भी cake बहुत मस्त फिनिशिंग बनेगा। और बाकी ये वाला का cake का जो डिज़ाइन है इसमें तो कुछ बताने जैसा है नहीं, फिर भी आप लोग देख लेना और समझ लेना। और बाकी जो साइड पे जो जगह छूट गया था वहाँ पे मतलब गोल्ड का पेंट मार दिया हूँ, ठीक है, उसमें देख सकते हो। और बाकी बीच बीच में ऐसे छोटे छोटे बॉल्स लगा दिया और ऊपर टॉप में क्रीम का ही मतलब फ्लावर लगाना था, वो भी इसमें लगा दिया। और रेडीमेड का कुछ मतलब ऐसे प्लास्टिक का जो रहता है ना साइड से पत्ता वगैरह जो डेकोरेशन करते हैं फ्लावर्स वाले, वही वाला था, तो ऊपर नीचे इसमें फ्लावर लगाना था, लगा दिया। लेकिन हाँ, इसमें एक चीज़ और लगेगा, बीच में मतलब लोगो लगाना था नाम का, लेकिन वो नाम बताया नहीं था इसलिए लगाया नहीं। जब आएगा कस्टमर कट करके लगा देंगे। और ऊपर में Just Engaged का टैग इस तरह से लगा दिए, ठीक है। तो बस यही था आज का डिज़ाइन ये वाले cake का। और क्या था इसमें बताओ, एंगेजमेंट के जैसा सिंपल था ना पूरा, आप लोग बताना, ठीक है, कैसा बना।